चम चम चमकेला माही के मंदिरिया लगत सगरो जो। चम चम चमकेला माही के मंदिरिया लगत सगरो जो। माटी के मुहरती से हाँस है मैया मोर भइल दुनिया में शोर। माटी के मुहरती से हाँस है मैया मोर भइल दुनिया में सो।
पानी
हम नहले आज से शैम्पू से चले के बाद घर भौजी टेंपू से। नी आज नहले हम शैम्पू से चले के बाद घर भौजी टेंपू से।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dastak_News_Bihar, मैं हूं ओम प्रकाश। वक्त हम अररिया जिला के जो है सौरगंव पंचायत के वार्ड संख्या सात में आए हुए हैं और बता दें आप लोगों को कि शहर में आप लोग अक्सर देखे होंगे एक, एक से एक कलाकार आपको मिलता होगा सिंगर के रूप में, लेकिन कुछ हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में भी, इस गांव समाज में भी हम लोग का एक सिंगर है जिनका नाम है, आपको बता देते हैं कि रितेश राज। रितेश रा-, राज के नाम से जाना जाता है और कहीं ना कहीं अपनी मेहनत और बल पे जो है आज बहुत अच्छा स्टेट पे आ चुके हैं। और आइए इनसे हम मिलवाते हैं, इनका परिजन भी, इनका गार्जियन भी यहाँ पे है, इनका पिताजी हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इनका लड़का जो है आखिर सिंगर ही जाने के लिए क्यों चुना, क्योंकि आजकल का अक्सर जो है गार्जियन सोचते हैं कि हम अपना बाल बच्चा को पढ़ा के आईएएस बनावे, पुलिस पदाधिकारी बनावे या और कोई जॉब के लिए हम पढ़ा।
मेरा नाम ओम प्रकाश मंडल हुआ।
तो आपका मतलब इच्छा आपका लड़का का था या आप लोग का भी था कि मतलब कि इस लाइन में जाने का?
देखिए सर, इसमें तो इच्छा तो जो काम करेगा उसी का पहले रहता है, इसके बाद हम लोगों का भी सपोर्ट रहा। जहाँ जहाँ ये जैसे इसको पहले हारमोनियम नहीं था, बोला पापा हमको हारमोनियम ला के दीजिए, हारमोनियम खरीद के दिए। इसके बाद इसको कहते थे कि ये सब में क्यों पढ़ते हो, इसने बोला कि गांव घर में ऐसे कोई सिंगर बनता नहीं है, हम मेहनत करते हैं, देखते हैं भगवान क्या उसका फल देता है मुझे। तो हम भी इस पर सपोर्ट करने लगे, करने लगे। जब बच्चा जिस चीज़ में जा रहा है उसमें रोकना अच्छी बात नहीं है।
तो कहीं ना कहीं मतलब कि परिवार की ओर से आप लोग का मदद से मतलब कि कोऑपरेट कर रहे हैं कि मतलब कि मेरा बच्चा इसी काम में सफल।
जी, हम ये बात सोचते हैं, हरदम भगवान से प्रार्थना करते रहते हैं जो रितेश राज इस गांव का नाम को रोशन करे, क्योंकि हम लोग जिस गांव में रहते हैं सर, ये बहुत बाढ़ पीड़ित इलाका है और हमारे ग्रामीण के भी लोग जो है इसको सपोर्ट करते हैं। जो हमारे गांव का भी कोई बच्चा जो है आगे बढ़े, हमारे गांव का नाम आगे हो, हमारे गांव का नाम रोशन हो, इसमें सब सपोर्ट करते हैं।
बिल्कुल।
हम भी सपोर्ट करते हैं जो मेरा बच्चा आगे बढ़े, दस लोग जाने, दस गांव में जाए। और अभी भगवान के कृपा से जो है ये, अ, स्टेज शो भी करते हैं, अपने नाम से बैनर निकाले हैं Ritesh musical group Kotahpur ward number सात से।
चलिए ठीक है, धन्यवाद। और मेरे साथ देखिए रितेश जी भी इस वक्त मौजूद हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इनको मतलब इसमें आने के लिए जो है लोग पढ़ाई लिखाई करते हैं, मगर इनको क्या दिलचस्पी थी कि जो कि आज सिंगर में आए हैं और कहीं ना कहीं भोजपुरी का समझिए कि स्टार बनने की मेहनत जो इनका हो रहा है, जो एक गांव समाज में नहीं करते हैं। तो सबसे पहले मेरा चैनल में आपका स्वागत है रितेश जी।
जी, सबसे पहले तो आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद जो कि आपने इतने दूरों से मेरे लिए चल के आए। और मैं बता दूं कि जितने भी दर्शक भाई देख रहे हैं दस्तक न्यूज़ को, आप सभी को भी मेरा प्रणाम। तो मेरा दिलचस्पी हुआ, कहीं पे मैंने गया था किसी गांव में जागरण शो हो रहा था, तो मेरे ही तरह का नवयुवक लड़का स्टेज शो कर रहा था। उसको जब मैंने देखा तो मेरे भी अंदर इस चीज़ को लेकर के जुनून पैदा हुआ, जब ये कर सकता तो मैं भी कर सकता हूँ। और कहीं न कहीं पहले से ही मुझे शौक था, बचपन से शौक था कि मुझे सिंगिंग करना है, तो तभी से मैंने सोचा और मैंने सिंगिंग करना स्टार्ट किया। और जब सबसे पहले मैंने पटना से सावन का गीत निकाला तो उस समय बहुत सारा सपोर्ट मिला, बहुत व्यूज़ भी गया। और मुझे लगा कि कहीं न कहीं जब शुरुआती तौर पे मेरा इतना प्यार मिल रहा है मुझे, तो कहीं न कहीं इस चीज़ को करना चाहिए। तो फिर मैंने देवी का गीत निकाला, उसमें भी बहुत अच्छा मेरा मार्केट में भी बजा एक सॉन्ग, 2-3 सॉन्ग निकाला था, 2 थोड़ा फ्लॉप चला गया, एक सॉन्ग मार्केट में अच्छा खासा बजा, बहुत सारे लोग उनको आशीर्वाद दिए, प्यार दिए। और फिर मैंने छठी माँ का गीत निकाला। इसी तरह से मैंने एल्बम करता गया, तो धीरे-धीरे एल्बम को मैंने छोड़ दिया, क्योंकि एल्बम करना अभी के डेट में हम लोगों के लिए थोड़ा-सा बहुत टॉप की बात है, क्योंकि बजट थोड़ा ज़्यादा लगता है स्टूडियो में जाने के लिए, तो नहीं कर पाता हूँ। तो फिर मैंने शास्त्रीय संगीत में घुसा, हारमोनियम नहीं था तो पिताजी को बोले हारमोनियम खरीद के दिए, फिर मैंने उसको सीखा, धीरे-धीरे स्टेज शो करने लगे। तो इसी तरह मैंने इसको करते गए और प्यार आशीर्वाद अच्छा खासा मिल रहा है। और इसी तरह मैंने सिंगिंग करता हूँ, कर रहा हूँ।
अच्छा रितेश जी, आपका जो है शुरुआत में जो सबसे पहले आप गाना गाए थे तो कहीं ना कहीं वो गाना आपका वायरल हुआ था, तो हमारे दर्शकों को आप दो लाइन गा के सुनाइएगा कि आपका पहला गाना कौन था?
जी। जी। जी, सबसे पहला मेरा गाना यही था कि
गा के थोड़ा सा सुना दीजिए दो लाइन।
जी बिल्कुल। बानी हम नहले आज से शैम्पू से, चले के बाद घर भौजी टेम्पू से। बानी हा बानी आज नहले हम शैम्पू से, चले के बाद घर भौजी टेम्पू से, ऐसा ही करके है। और दूसरा गाना है मेरा
देवी का या और भी कोई गाना आप यदि आप गाएं तो एक दो चार लाइन सुना दीजिए हमारे दर्शकों को।
जी, मैं सुना दे, दे रहा हूँ जो मुझे अच्छा खासा आशीर्वाद मिला था जिस गाने को, उस गाने को मैं दो लाइन गा देता हूँ। ऐसे था, चम चम चमकेला माही के मंदिरिया लगत सगरो जो, चम चम चमकेला माही के मंदिरिया लगत सगरो जो, माटी के मुँह रहती से हाँस है मैया मोर, भइल दुनिया में सो, माटी के मुहूर्ति से हंस है मैया मोर, भइल दुनिया में शोर।
बहुत खूब, बहुत अच्छा। तो कहीं ना कहीं आप लोग सिर्फ शहर में देखे होंगे, लेकिन गांव में भी इस तरह का सिंगर रहते हैं, तो कहीं ना कहीं आगे चढ़ के सबको मदद करके सपोर्ट करना चाहिए ऐसा कलाकारों के लिए। तो रितेश जी, हमारे दर्शकों के लिए लास्ट में क्या कहना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से आप?
मैं यही कहना चाहूँगा कि जितने भी दर्शक भाई देख रहे हैं दस्तक न्यूज़ को, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें।
धन्यवाद।